तो सबसे पहला क्वेश्चन है, मानव शरीर की किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? मेरुदंड, भुजा, रिबकोज या फिर जांघ। तो जांघ की हड्डी सबसे लंबी होती है, जिसको हम लोग फीमर भी बोलते हैं। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? ठीक है, आपको ऑप्शन नंबर है चार, बारह, बीस या अट्ठाईस, तो बीस। ठीक है, इसका सही आंसर क्या होगा? बीस। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? बड़ी आंत, आमाशय, छोटी आंत या फिर पैनक्रियाज। तो गाइज ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आया, चाहे वो रेलवे हो या फिर एसएससी हो। आपको पूछ रहा है ये कि पूरा जो हम लोग जो खाना खाते हैं वो पूरी तरह से कौन सा भाग कौन, कौन सा अंग में पच जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो होगा आपको छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन एंजाइम नहीं है? ट्रिप्सिन, पेप्सिन, टाइलिन, गैस्ट्रिन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा गैस्ट्रिन, ऑप्शन नंबर डी। मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोन में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फास्फेट को विनियमित करता है? ग्लूकेगॉन, थायरोक्सिन, वृद्धिकर हार्मोन या फिर परावटु हार्मोन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, परावटु हार्मोन। मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? सोलह, अठारह, बीस या फिर बत्तीस। तो इसका जो सही आंसर है वो है मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट की होती है? तो बत्तीस फीट की होती है। ठीक है, आपको जो ये स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत और बड़ी आंत के बारे में पूछा जा रहा है आपसे। मुख में मुख में मंड का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? टाइलिन, लाइपेज, एमाइलेज, एमाइलेज या फिर पेप्सिन। तो टाइलिन इसका सही आंसर होगा। जो मुख में मंड का शर्करा में जो पाचन होता है वो टाइलिन के वजह से होता है। पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं होता है यकृत, आंत, कॉर्निया या फिर पित्ताशय। तो आप लोग को अच्छी तरह से मालूम है गाइस, कॉर्निया क्या है? आंखों का एक भाग है जिसको जो हम लोग डोनेट करते हैं। डोनेट कौन सा अंग होता है? तो कॉर्निया ही होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दुग्ध प्रोटीन, दूध प्रोटीन की पाचन वाले एंजाइम है ट्रिप्सिन, एरोप्सिन, रेनिन या फिर पेप्सिन। तो इसका सही आंसर होगा रेनिन। अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? मुंह, छोटी आंत, बड़ी आंत या पेट। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा छोटी आंत। बस आपको क्वेश्चंस घुमा के पूछा ये, बाकी आप समझदार हैं। इसका जो सही आंसर है छोटी आंत होगा। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन, रेजिन, रेनिन, टेनिन। तो टाइलिन इसका सही आंसर होगा। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो टाइलिन, जिसकी वजह से खाना पचता है। पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी खाना किसकी खास आवश्यकता होती है? पानी, हवा, खनिज या फिर एंजाइम। तो खाना पचाने के लिए जो सबसे ज़्यादा आवश्यक चीज़ है वो है एंजाइम। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number D, enzyme. मुख से निकली लार किसका पाचन करती है? प्रोटीन का, विटामिन का, स्टार्च का या फिर वसा का। तो अभी हम लोग थोड़ी देर पहले जो क्वेश्चन डिस्कस किए थे, मुख से कौन सा एंजाइम निकलता है? तो टाइलिन, और इसका जो सही आंसर होगा स्टार्च होगा। ठीक है, तो मुख से निकली लार किसका पाचन करता है? तो स्टार्च का। निम्नलिखित में से किस अम्ल की उपस्थिति मानव मेट मानव पेट में होती है? पिक्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या फिर नाइट्रिक अम्ल। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल।
प्रोटीन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? मुख गुहा से, ग्रास नली से, उदर से या फिर छोटी आंत से? तो प्रोटीन का जो पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? उदर से, इसका सही आंसर है। पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं? वसा, एमिनो अम्ल, शर्करा या फिर ग्लूकोज। तो देखिए पाचन क्रिया में प्रोटीन जो होता है वो एमिनो अम्ल में आपको क्या होता है, ये हो जाता है एमिनो एसिड में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? अंग, अग्नाशय, यकृत, अमाशय या वृक्क। तो इसका सही आंसर होगा यकृत। और गाइस आपसे रिक्वेस्ट है क्या अभी तक आप मुझे फॉलो नहीं किए तो प्लीज़ मुझे फॉलो कीजिए, ताकि मैं जब भी कोई लेसन, कोई वीडियो या फिर कोई कोर्स अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले, आप तुरंत उसे देख पाएँ। Option question number option question number दो सौ निन्यानवे, पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? यकृत, ग्रहणी, अग्नाशय, तो अमाशय। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए यकृत। पित्त जमा होता है ग्रहणी में, पित्ताशय में, प्लीहा में, यकृत में। तभी हम लोग दो सौ निन्यानवे नंबर का क्वेश्चन में क्या देखें कि पित्त कहाँ से निकलता है, तो यकृत से। अब ये क्वेश्चन है पित्त जमा कहाँ होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा पित्ताशय में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है, पित्ताशय में पित्त जमा होता है। सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? ब्राउन, लैंडस्टेनर, हार्वे, कॉर्नबर्ग। तो इसका होगा हार्वे, यानी कि विलियम हार्वे। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ हार्वे आपको सही होगा आंसर। पेसमेकर का संबंध किससे है? फेफड़ा से, हृदय से, गुर्दा से, दिमाग से। तो पेसमेकर का जो संबंध है वो है आपको हृदय से, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी से। गति प्रेरक किससे संबंधित है? मस्तिष्क, फेफड़ा, गुर्दा या फिर हृदय। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी हृदय। निम्नलिखित में से किसकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्त दाब कहते हैं? सीरा, कोशिका, हृदय, धमनी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी धमनी। सोते समय रक्त दाब में क्या परिवर्तन होता है? घटता है, पहले जैसा रहता है, बढ़ता है, पहले घटता है फिर बढ़ता है। तो देखिए सोते समय क्या होता है ना, बॉडी एक नॉर्मल अवस्था में रहता है, तो इसका जो ब्लड सर्कुलेशन होता है यानी कि रक्त दाब जो होता है वो आपको घटता है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। मनुष्य के शरीर में हृदय का हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक सेकेंड, दो सेकेंड, जीरो पॉइंट एट सेकेंड या फिर वन पॉइंट फाइव सेकेंड। तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा, जीरो पॉइंट एट सेकेंड सही आंसर है इसका। मनु स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंदन होता है पचास बार, बहत्तर बार, अस्सी बार, तो पंचानवे बार। तो स्वस्थ मनुष्य में एक मिनट में बहत्तर बार हृदय धड़कता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। मानव हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं, यानी कि जो मानव हृदय होता है उसमें कितने चैम्बर होता है, ये आपसे पूछ रहा है। दो, तीन, चार, पाँच, तो इसका आंसर होगा चार। नाड़ी दर कहाँ से मापा जाता है? धमनी से, तंत्रिका से, त्वचा से या सिरा से? तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा धमनी से। तो आई होप गाइस ये कुछ तीस क्वेश्चन था जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था, मैं आपके साथ शेयर किया हूँ इस लेसन में। इसके बाद अभी दो सौ क्वेश्चन ऑलमोस्ट बचा हुआ है, तो प्लीज़ सारे लेसन को देखिए, कंटिन्यू कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप में शेयर कीजिए। कोई भी प्रॉब्लम होने से प्लीज़ आप कमेंट करें कर कीजिए। Thank you so much for watching this lesson.